चार मई की शुरू आप सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि विघ्नों को मनोरंजन का खेल समझ पार करने वाले निर्विघ्न विजयी भव। विघ्न आना ये अच्छी बात है, लेकिन विघ्न हार ना खिलाए। विघ्न आना ये अच्छी बात है। क्यों अच्छी बात है? क्योंकि विघ्न से ही हम क्या सीखते हैं? हम सीखते हैं कि क्या सही है, क्या गलत है और कैसे हर परिस्थिति को पार करना है। विघ्न आना ये अच्छी बात है, लेकिन विघ्न हार ना खिलाए। विघ्न आते ही हैं मजबूत बनाने के लिए, इसलिए विघ्नों से घबराने के बजाय उन्हें मनोरंजन का खेल समझ पार कर लो, तब कहेंगे निर्विघ्न विजयी। उनको खेल समझना, उनसे घबराना नहीं, मजबूत बनाने के लिए आए हैं, विजडम सिखाने के लिए आए हैं, विवेक देने के लिए आए हैं, समझदार बनाने के लिए आए हैं। जब सर्वशक्तिवान बाप का साथ है तो घबराने की कोई बात ही नहीं। सिर्फ बाप की याद और सेवा में बिजी रहो तो निर्विघ्न रहेंगे। इसमें हमें अकल्याण में भी कल्याण दिखाई देगा और निर्विघ्न कैसे रहेंगे? क्योंकि हम नेगेटिव बातों से, नीचे की बातों से हम उपराम हो जाएंगे। जब बुद्धि फ्री होती है तब विघ्न व माया आती है। नेगेटिव जब हम होते हैं तब हमारे सामने विघ्न आते हैं, माया आती है। बिजी रहो तो माया का विघ्न किनारा कर लेंगे। अगर हम बिजी रहें परमात्मा की याद में और सेवा में तो ऑटोमेटिकली जो विघ्न है वो किनारे हो जाते हैं हमारे। omshanti.